हाई फ्रेंड्स कैसे आप लोग जॉब सेंट के रियर में फिर से इक बर आपको बहुत-बहुत सागत है तो आज में फिर से आपके सामने एक जॉब लिखा है हो और आज का जो जॉब है वो स्टेट बैंक आप इंडिया से है अब सभी में बहुत सारे मुझे कमेंट्स किये ह कि सर स्टेट बैंक आप इंडिया से जब भी कोई रिकेमेंट आये तो एक बार विडियो बना कर सेर जुरू करिएगा तो फाइनली जॉब यहाप आ चुके है और स्टेट बैंक आप इंडिया के उपर जो जॉब यहाप आया है उसके बार में मैं डिसकेशन करूंगा तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा किकि यह बहुत इंपॉर्टन चॉब है और कौन सा केटगोरी जाकर अप्लाई कर सकते हैं उसके लिए एडिकेशन कॉलिफिकेशन साथी साथ मेरी फीमेल कौन सा केटगोरी से अप्लाई कर सकते हैं आपका एज लिमिट क्या है कित आपको प्रेलिष्ट के माध्धम से में पूरा डीटेस वीडियो आपके साथ सियार कर रहा हूँ अब जाकर उसको जूरू चेक आउट कर सकते हैं तो चलो देख लेते हैं आज की जौब की डिटेल्स के बारे में सबसे पहले देखिए स्टेट बैंक आप इंडिया से आप आपको जो ओफर किया रहा है और यहां पर टोटल जो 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 आप है यह मीनिमाम और मेक्सिमम आपका एज लिमिट है 25 से 32 तक आपका एज लिमिट दिया गहे है और एक चीज़ को आपको याद रखना है इस जौब को पाने के लिए आपको कुछ अलग लेवल का एक्जमेन होगा और 25 मार्क में आपका इंटर्व mating लिया जाएगा और जहाँ पे आपको फाइनली इस सेलेक्शन होने के लिए आपको 50 परसनल मार्क लेके आना होगा और जेनरल iSC-oBC के लिए आपको 45% marks लेके आना होगा तो cut-up marks जो होगा वो general category इसके लिए 50 और SCST के लिए physical handicap के लिए 45 तक दिया गए है और हाँ OBC के लिए भी 45% risk दिया गए है तो इस job के apply के बाद आपको salary package भी बहुत अच्छा कासा मिलेगा और आप इस job के लिए जब apply करेंगे तो आपको लिए fees भी payment करना पड़ेगा general OBC के लिए 750 रूपीज payment करना होगा और SCST के लिए कोई भी charges नहीं है free of cost है qualification के बारे में education qualification के बारे में बात कर दो तो आप 60% marks लेकर आप इस job के लिए apply कर सकते है और वो भी आपको graduation में 60% होना चाहिए आप किसी भी steam से 60% marks लेकर pass out हो चुके है तो आप apply जूरू कर सकते है चाहे आप science, arts, commerce और engineering degree भी आप complete कर चुके है तो भी आप apply कर सकते है और यहाँ पर सबसे बड़ी बात क्या है आपके maximum जो qualification के साथ साथ आपका experience दिया गया है 0 to 2 years इसका मतलब आपका अगर experience 0 है मतलब आप नया है तो भी आप apply कर सकते है और आपका experience अगर 2 साल से भी ज़्यादा है 2 साल से ज़्यादा है तो आपको job मिलने का chances और भी ज़्यादा बढ़ जाएंगे क्योंकि आपका experience है उस basis में आपको job मिलने का chances और भी बढ़ जाएंगे तो आप कहाएंगे सर में तो प्रिशे सर्स हूँ तो मैं क्या से apply करूँ क्या मुझे apply करने से मौका मिलेगा जो रूब मिल सकता है क्योंकि आपका examination होगा examination crack करिए interview को crack करिए obviously आपको job मिल जाएगा तो देखिए November में November से पहले आपको apply करना होगा apply करने के लिए मैंने आपको link सारे के सरल links मैंने नीचे आपको description में दे चुका हो जाप आपको notification और apply बटन दोनों ही आपको देखेगा तो दोनों के उपर click करना इस तरीके से interface open हो जाएगा जाप आपको notification के सारा address मिल जाएगा इस notification details को पहले चेक आउट करिए उसके बाद यहाँ पे apply बटन जो link देखेता है के लिए option में जाकर आपको apply करना है तो आसा करता हूँ सारे जानकर आपको मिल चुका है अगर फिर भी कोई doubt है इस website के बारे में और इस job के बारे में तो मुझे comments जोरू करिए मैं हर comment का reply जोरू करता हूँ तो यहाँ पे भी reply करूँगा तो आसा करता हूँ सारे जानकर आपको repeat करूँगा अगर आप computer skill का वीडियो सीखना चाहते है तो जाकर जोरू computer skill का वीडियो जोरू देखिए मेरे नया सीरिस का वीडियो जोरू देखिए तो वीडियो में जानकर आगर अच्छा मिले तो प्लीज लाइक करना दोस्तों को साशेर भी करना चैनल को सब्सक्राइब भी करना इसे नेक्स वीडियो में तब तक रे अच्छे सरी अपने ख्यार लखिए तन्यवाद